Rahul Gandhi युवा हैं, देश भर की यात्राएं करते रहते हैं, तमाम मुद्दों पर बातचीत करते हैं। आपको नहीं लगता है कि Rahul Gandhi में इतनी कैपेसिटी है, क्षमता है?
नहीं, उनमें इतनी कैपेसिटी नहीं है और मैं तो अब मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगी, इतनी सोचने समझने की भी क्षमता नहीं है।
जी। जी, क्या मतलब बचकानी बातें कर जाते हैं?
बचकानी बच्चों जैसी बातें करते हैं, ज़्यादा सेंस वाली बातें नहीं करते हैं।
अच्छा। जी।
जैसे कि एक मैच्योर इंसान करता है, वो चीज़ नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म। जैसे बड़े मंचों पर कभी मतलब बोलते बोलते क्या बाइट हो जाते हैं?
हाँ, हो जाते हैं, भूल ही जाते हैं कि हम क्या बोल रहे हैं, क्या बोलना चाहिए, हैंग हो जाते हैं एकदम से।
अच्छा, उस Rahul Gandhi मतलब हैंग हो जाते हैं।
जी।
ये नया शब्द, नया टाइटल दिया है।
जो मुझे लगा मैंने बोल दिया।
जी जी जी। चुनाव की अगर असली नब्ज टटोलनी है तो गांव की ओर चलिए। गांव के जो लोग हैं वो बातचीत में और बैठकी में ऐसी सारी बातें कह देते हैं जो देश के लिए बहुत महत्वपूर्ण होती है। तो असल में संवाद TV लगातार गांव की तरफ चलकर गांव में खेत से खलिहान तक, शहर से गांव तक तमाम लोगों के से बातचीत करके ये जानने की कोशिश कर रही कि इस बार देश की हवा कैसी चल रही है। तो यहाँ देखिए पेड़ की छाव है, इतनी छाव जो है आपको शहर में नहीं दिखाई देगी। शहर में इस समय एसी शुरू हो गए हैं, लेकिन गांव में चूंकि पेड़ पौधे हैं, हरियाली आपको दिखाई देगी, तो एसी और पंखा की जरूरत ऐसे स्थानों पर, ऐसे स्थल पर नहीं रहेगी। तो देश का माहौल जो है वो कैसा है, ठंडा है कि गर्म है, आपको कैसा दिखाई देता है? क्या नाम है सर?
सुभाष बाबू।
जी जी जी। तो जैसे यहाँ पर सीरक है, यहाँ पर ठंडक है, देश का माहौल कैसा लगता है?
अच्छा लगता है, बिल्कुल बढ़िया।
ठीक ठाक लगता है? जी जी जी। लेकिन Rahul Gandhi कहते हैं कि अगर 2024 में सरकार बनी तो देश में आग लग जाएगी।
लग जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है।
जी जी
बढ़िया चल रहा है माहौल देश, बिल्कुल नहीं।
जी। आग नहीं लगेगी? जी जी जी। क्या मोदी जी पानी लेके आएंगे या फिर डेवलपमेंट?
पानी और सब कुछ लेके आएंगे।
जी, उसमें मतलब ठीक ठाक व्यवस्थाएं रहेंगी।
और बिल्कुल अच्छी व्यवस्थाएं चल रही हैं।
जी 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 जी। जी, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम संदीप सिंह।
संदीप जी, तो म, कैसा है आने वाला जो है 2024 वाला ये चुनाव एकदम नज़दीक है और उसमें किसकी सरकार बनती हुई नजर आ रही है?
जी मोदी जी की।
जी जी जी। हम्म, मतलब क्यों बनेगी, क्या खास बात है?
मोदी जी की। खास बात है जो अब तक नहीं हुआ वो मोदी सरकार में हुआ।
जी। जी जी। जैसे कुछ एक काम जो आपको दिखाई देते।
विकास है, जो भी पुराने मुद्दे थे उन सबको सुलझाया उन्होंने।
जी।
उन सब में मोदी जी काफ़ी बेटर है और की अपेक्षा।
जी जी। जी जी जी। आपको क्या लगता है आ, किसकी सरकार बनने वाली है?
मोदी जी की।
जी जी। सब रटा रटाया जवाब दे रहे हैं या फिर?
रटा हुआ नहीं है क्योंकि काफ़ी कुछ किया है उन्होंने, देश के लिए काफ़ी तरक्की हुई है उनके शासन में, महिलाओं के लिए हर क्षेत्र में तरक्की की है।
जी। अच्छा। जी। जी। जी जी जी।
जैसे मोमडन महिलाओं के लिए भी किया है, तीन तलाक बंद करके और महिलाओं को आगे बढ़ने के काफ़ी अवसर मिल रहे हैं, महिलाओं की सुरक्षा को लेके भी।
जी जी जी। जी। तीन तलाक को लेकर मुस्लिम महिलाएं तो तमाम मानती हैं, उनके मौलवी और मौलाना नहीं मानते।
वो नहीं माने उनसे क्या है, क्योंकि उनकी तो खुद की दुकानें बंद हो गई हैं ना, महिलाओं के तो फ़ायदे की बात है, तो महिलाएँ तो खुश हैं ना।
अच्छा। जी। जी जी। मतलब सभी महिलाओं के प्रति जो है मोदी जी की संवेदना है और मोदी जी ने उस तरह उस तरफ कदम बढ़ाया, काम किया है।
काम किया है और हर गरीबी क्षेत्र की तरफ भी ध्यान दिया है कि जैसे कुछ गरीब लोग थे तो उनको उज्ज्वला योजना और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और काफ़ी स्कीम चलाई है मोदी जी ने।
जी। जी।
महिलाओं को तो बहुत ही बढ़ चढ़ के आगे बढ़ाया है।
जी जी जी। अभी एक कार्यक्रम में मोदी जी को देख रहे थे, महिलाएं आ रही थी, पुरस्कृत कर रहे थे मोदी जी, तो कुछ एक महिलाओं ने पांव छुए तो मोदी जी ने तुरंत उनके पांव छू लिए, बोले बेटियां हमारे पांव ना छुए। तो इससे आपको क्या नजर आता है मोदी जी के?
ये हमारी भारतीय संस्कृति है कि बेटियों को देवी का रूप मानते हैं और महिलाओं को इज्जत दी जाती है, इसलिए।
जी। जी। वहीं पर Rahul Gandhi लेकिन कहते हैं कि मोदी जी महिलाओं का सम्मान नहीं करते हैं, महिलाओं पे अत्याचार होता है, या महिला खिलाड़ी जब अपना धरना प्रदर्शन करती हैं तो उनकी बातें नहीं मानते। आपको क्या लगता है?
विपक्ष पार्टी तो कुछ भी बोल सकती है, बस उन्हें तो बहाना चाहिए पार्टी को बदनाम करने का, और कुछ नहीं होता है, बस अपनी बात आगे रखने के लिए कमी निकालना है।
जी। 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 जी जी जी। Rahul Gandhi युवा हैं, देश भर की यात्राएं करते रहते हैं, तमाम मुद्दों पर बातचीत करते हैं। आपको नहीं लगता है कि Rahul Gandhi में इतनी कैपेसिटी है, क्षमता है?
नहीं, उनमें इतनी कैपेसिटी नहीं है और मैं तो अब मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगी, इतनी सोचने समझने की भी क्षमता नहीं है।
जी। जी। क्या मतलब बचकानी बातें कर जाते हैं?
बचकानी बच्चों ऐसी बातें करते हैं, ज़्यादा सेंस वाली बातें नहीं करते हैं, जैसे कि एक मैच्योर इंसान करता है वो चीज़ नहीं है।
अच्छा। जी। हम्म हम्म जैसे बड़े मंचों पर कभी मतलब बोलते बोलते क्या बाइट हो जाते हैं?
हाँ, हो जाते हैं, भूल ही जाते हैं कि हम क्या बोल रहे हैं, क्या बोलना चाहिए, हैंग हो जाते हैं एकदम से।
अच्छा, उस Rahul Gandhi मतलब हैंग हो जाते हैं।
जी।
ये नया शब्द, नया टाइटल दिया है।
जो मुझे लगा मैंने बोल दिया।
जी जी जी। ये बता रहे हैं कि Rahul Gandhi बात करते करते हैंग हो जाते हैं और जो सेंस कहना चाहिए वो लोगों तक पहुंचता नहीं है। महिलाओं के लिए कुछ लगता है क्या कि मोदी जी ने ऐसे काम किए जो महिलाएं मतलब भाजपा के प्रति या भाजपा की तरफ जाएं, ऐसा कुछ लगता है?
लगता है सर क्योंकि उन्होंने मोदी जी ने बहुत कुछ किया है क्योंकि देखो जो गरीब मतलब महिलाएँ थी वो गाँव से बाहर भी नहीं निकलती थी उनके लिए समूह भी चलाए हैं उनकी योजनाएँ बनाई हैं बीमा भी खुलवाए हैं और जो सुकुल कन्या योजना है वो भी उन्होंने चलाई।
अच्छा। जी।
क्योंकि उनका जो गरीब थी वो पढ़ा भी नहीं पाते थे लिखा नहीं पाते थे उनका बीमा कराया उनके ब्याह के लिए पैसे वगैरह भी कराए
जी।
जी।
ये बहुत कुछ किया है मोदी जी ने तो।
जी,
और 2024 से अच्छी भी सरकार आई है और हो रहा है।
जी। जी, जी। यूपी की शासन व्यवस्था आपको कैसे लगती है यूपी में?
सर अच्छी लगी है व्यवस्थाएँ लेकिन मैं किसी पार्टी से पक्ष या विपक्ष में नहीं हूँ ठीक है?
हाँ, हाँ। नहीं बोल सकते। जी, जी।
लेकिन हाँ बीजेपी सरकार में जो हो रहा है सब अच्छा ही हो रहा है।
अच्छा।
Thank you.
जी, जी, जी। अ, ये कह रही हैं मैम कह रही हैं कि अ, अच्छा ही अच्छा हो रहा है, आपको कैसा लग रहा है?
सर मुझे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि मैं मैं भी खुद एक लड़की हूँ और लड़कियाँ पढ़ने जाती हैं बाहर सुरक्षित जाती हैं पढ़ने।
जी, जी।
जी सर।
लेकिन अ, प्रियंका गांधी अ, वो बोली थी एक पिछले चुनाव में कि मैं लड़की हूँ, लड़ सकती हूँ। तो उनमें उतनी क्षमता क्या नहीं दिखाई देती या राहुल गांधी में उतनी क्षमता नहीं दिखाई देती जो बेटियों के लिए काम करते अ, दिखाई देते?
तो सर योजना तो मोदी जी ने भी चलाई है उनका बच्चों में भी तो सहनशीलता होनी चाहिए इतनी ताकत होनी चाहिए कि सामने वाला बच अगर तुमसे कुछ कहे तो उससे तुम लड़ने की ताकत रख सकते हो।
जी। जी। तो ये सर अ, ताकत किसने दी है? मोदी जी ने दी है, योगी जी ने दी है, राहुल ने दी है, प्रियंका ने दी है, किसने दी है?
सर लड़कियों में भी ताकत है अपनी पूरी और कुछ सपोर्ट मोदी जी ने भी किया है।
जी। जी, आत्मबल बढ़ाया है।
जी सर।
अच्छा, योगी जी की सरकार कैसे लगती है?
वो भी सही है सर।
अच्छा, उन्हें तो बुलडोजर बाबा कहते हैं, जहाँ चलता बुलडोजर चल जाता है।
जी सर उन्होंने सही किया है जैसे आतंकवाद भी बहुत है जैसे बच्चे लड़कियाँ औरत सब बाहर सिक्योर नहीं होती क्योंकि बाहर जाने पर डरते हैं सब लोग।
जी। जी, जी। जी। जी, जी। जी। करते हैं। जी, अब कैसा लगता है, आप क्या सिक्योर हैं?
हाँ जी सर बिल्कुल सिक्योर हैं।
जी। जी।
बच्चे लड़कियाँ पढ़ने जा सकती हैं जैसे हमारे यहाँ से अलीगढ़ भी जाती हैं लड़कियाँ पढ़ने के लिए गाँव में भी जाती हैं प्राइम प्राथमिक विद्यालय भी हैं उनमें भी जाती हैं पढ़ने के लिए तो सर सिक्योर हैं बच्चे लड़कियाँ।
जी। जी, जी। जी, जी। जी, जी। सबसे बड़ा मुद्दा गांव में अगर चर्चा करके आएंगे तो सुशासन का है, सबसे बड़ा मुद्दा सुरक्षा का है, जो महिलाएं खासकर खुलकर बोलती हैं और वो कहती हैं कि सरकार आने पर, यानी केंद्र में मोदी की सरकार आने पर, प्रदेश में योगी जी की सरकार आने पर सबसे बड़ी बात हुई है सुरक्षा की, क्योंकि ये महिलाएं अगर गांव से निकलती थी तो उन्हें डर लगा रहता था, भय लगा करता था, ये गांव में कब इनके साथ कोई अनहोनी हो जाए कुछ पता नहीं। लेकिन आज बुलडोजर बाबा का इतना दहशत है, इतना दहशत है कि जो अराजक तत्व हैं वो भयभीत हैं, डरे हैं। दूसरी तरफ मैम का कहना है कि बहुत सारी ऐसी योजनाएं हैं जो बेटियों के लिए, बच्चियों के लिए, महिलाओं के लिए उन्होंने किया, मोदी जी ने किया है, उसके कारण से भी लोग, गांव के लोग जो है वो मोदी जी को चाहते हैं कि तीसरी बार प्रधानमंत्री बने। तो गांव की इस चर्चा में, संवाद TV के इस गांव की यात्रा में, जहां पर भी, जिस जगह पर भी जा रहे हैं, नब्ज टटोलने पर यही बात आ रही है कि 2024 में फिर एक बार मोदी जी आएंगे और तीसरी बार प्रधानमंत्री बनेंगे।